नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, मैं रितेश पटेल आप सभी का स्वागत करूँगा बिहार पैरामेडिकल पॉलिटेक्निक और आईटीआई के number one channel study with Ritesh में। तो प्यारे बच्चों 24 जून 2024 को बीसीसी के तरफ से बिहार आईटीआई 2024 का रिजल्ट जारी किया जाता है और अब आप में से अधिकांश बच्चों का प्रश्न ये है कि सर रिजल्ट तो आ गया लेकिन काउंसलिंग कब से शुरू होगा? सर मेरा इतना रैंक है, सर मुझे इलेक्ट्रिशियन मिलेगा या नहीं मिलेगा, सर मुझे मैकेनिकल मिलेगा या नहीं मिलेगा, फिटर मिलेगा नहीं मिलेगा। मतलब काफ़ी बच्चों के ऐसे क्वेश्चंस आ रहे हैं डे बाय डे। तो मैंने सोचा चलिए एक शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आप लोगों को क्लियर कर दिया जाए कि आपका काउंसलिंग कब से शुरू होगा, है ना। तो भाई काउंसलिंग से रिलेटेड सारी अपडेट्स आपको इसी चैनल पे मिलेगी, लेकिन आप सबसे पहले हमारे चैनल Study with Ritesh को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हर एक इंफॉर्मेशन आपको समय से पहले मिलेगी हमारे इस यूट्यूब चैनल पे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि काउंसलिंग है क्या। तो प्यारे बच्चों काउंसलिंग जो है एक सिंपल प्रोसेस है, यानी इसके माध्यम से, ठीक है, एक लिंक आता है, ठीक है, सिंपल तरीके से समझेंगे आप लोग, एक लिंक आता है, उस लिंक को क्लिक करना होता है और उसमें कॉलेजेस को ऐड करना होता है, सिलेक्ट करना होता है और ट्रेड को सिलेक्ट करो। यानी जैसे आपको इलेक्ट्रिशियन चाहिए तो इलेक्ट्रिशियन को ऐड करो, ऐड का ऑप्शन रहेगा, ठीक है, और यहाँ पे इलेक्ट्रिशियन लिखा हुआ रहेगा, ट्रेड का नाम, और यहाँ पे कॉलेज का नाम लिखा रहेगा, ठीक है, कॉलेज का नाम लिखा रहेगा। तो बस आपको ऐड करते हुए सीक्वेंस वाइज, मतलब फर्स्ट नंबर पे आपने समझो कि हाँ पटना का कोई कॉलेज को ऐड किया, उसके बाद आपका जो डिस्ट्रिक्ट है भागलपुर उसको आपने ऐड किया, यानी सीक्वेंस से आपको ऐड करते हुए चलते रहना है, ठीक है। वैसे जिस दिन से काउंसलिंग शुरू होगा मैं आपको पूरी अपडेट दूँगा कि किस तरीके से आप घर बैठे मोबाइल के जरिए काउंसलिंग कर सकते हैं, ठीक है। ये सारी इंफॉर्मेशन आपको इस चैनल पे दी जाएगी। लेकिन अगर हम लोग बात करें कि काउंसलिंग कब से शुरू होगा, तो देखिए काउंसलिंग जैसे कि आप सभी जानते हो कि 24 जून, ठीक है, 24 जून 2024 को रिजल्ट आया था, यानी आपने अपना रैंक कार्ड देखा, ठीक है। तो मैंने कहा था आप लोगों को तकरीबन 15 से 20 दिन के बाद, 15 से 20 दिन के बाद जो है आपका काउंसलिंग डेट आ जाएगा, यहाँ पे लिंक एक्टिवेट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए 15 से 20 दिन, यानी कहने का मतलब कि यहाँ पे आपको 12 जुलाई के बाद, जी हाँ 12 जुलाई या फिर 12 जुलाई के बाद जो है आपको यहाँ पे काउंसलिंग शुरू हो जाएगा, पूरी पॉसिबिलिटी है। क्योंकि पिछले साल भी, पिछले साल की भी अगर हम बात करें तो 12 जुलाई को काउंसलिंग शुरू हो गया था, ठीक है। तो यहाँ पे काफी संभावना है, ठीक है, कि आपका जो काउंसलिंग है वो 12 जुलाई से ही शुरू होगा। अगर 12 जुलाई को नहीं होता है तो 12 से लेकर 15 जुलाई तक के बीच में आपका काउंसलिंग शुरू हो जाएगा। और किस तरीके से काउंसलिंग करना है इस पर भी मैं एक वीडियो बना दूँगा, आप घर बैठे जो है काउंसलिंग कर सकते हैं। या जो बच्चे जिनका रैंक काफी ज्यादा है लेकिन वो बच्चे भी गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, हमारी टीम की तरफ से काउंसलिंग करवाना चाहते हैं, जिसका चार्ज नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। तो आप लोग हमारी टीम की मदद से भी काउंसलिंग करवा सकते हैं, इसके लिए नाइन्टी नाइन रुपीज़ चार्ज लगेगा। अगर आप हमारी टीम की मदद से काउंसलिंग करवाना चाहते हैं तो आप इस दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप कीजिएगा प्यारे बच्चों, ठीक है। काउंसलिंग लिखकर व्हाट्सअप कीजिएगा, आपको जो है नाइन्टी नाइन रुपीज़ का पेमेंट करना होगा इसी नंबर पे। उसके बाद ग्रुप में ऐड कर देंगे जहां पे काफी सारे बच्चे पहले से ही जुड़े हुए हैं, यानी जिन बच्चों का काउंसलिंग हमारे टीम की द्वारा होगा, ठीक है। तो अगर आप भी जुड़ना चाहते हैं हमारे ग्रुप से और अगर आप चाहते हैं कि आपका भी काउंसलिंग हम लोग कर दें, क्योंकि देखिए होता क्या है कि बहुत से बच्चे काउंसलिंग सही तरीके से नहीं करवा पाते, रैंक अच्छा होने के बावजूद भी उन्हें सही ट्रेड नहीं मिल पाता, सही कॉलेज नहीं मिल पाता, और कुछ को तो कॉलेज ही नहीं मिलता रैंक अच्छा होने के बावजूद भी। लेकिन अगर आप हमारी टीम की मदद से काउंसलिंग करवाना चाहते हैं तो आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करना होगा इसी नंबर पे। उसके बाद इसी नंबर पे आप स्क्रीनशॉट भेज दीजिए व्हाट्सएप पे, उसके बाद हम लोग जो है आपको ग्रुप में ऐड कर देंगे और जैसे ही काउंसलिंग डेट आएगा आपको कॉल जाएगा हमारी टीम की मदद से, हमारी टीम के द्वारा कॉल जाएगा और आपका काउंसलिंग जो है ऑन the call हो जाएगा, ठीक है। चलिए, I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे।